हाय एवरीवन, मैं हूँ लक्ष्मी। मेरे चैनल पर आप सबका स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ कि आप अपने गंदे से गंदे मिक्सी को मिनटों में कैसे क्लीन कर सकते हैं।
नॉर्मल हमारे घर में मिक्सी का यूज बहुत होता है। हमें कोई भी कुकिंग करनी होती है, कुकिंग को फास्ट बनाने के लिए हमारी मिक्सी बहुत ही हेल्पफुल होती है।
फ्रेंड्स, किचन में अगर कोई आपका सबसे ज़्यादा साथ देता है तो वो है मिक्सी। पहले हम लोग सिलबट्टे पर घंटों मसाला पीसते थे, आज मिक्सी में मिनट भी नहीं लगता है और हम मसाला पीस करके रख देते हैं। घंटों का काम मिनटों में होता है। और हमें जब भी ज़रूरत होता है मसाला पीसते हैं, चटनी पीसते हैं, जिसके कारण मिक्सी इतना गंदा हो जाता है कि हम इसके ऊपर ध्यान ही नहीं दे पाते हैं। प्रॉब्लम ये नहीं है कि मिक्सी इतना गंदा है, प्रॉब्लम ये है कि इतने गंदे मिक्सी को हम कैसे मिनटों में साफ़ कर सकते हैं। आज मैं आपको दो बहुत ही आसान तरीका बताने वाली हूँ जिससे आप अपने मिक्सी को मिनटों में ही साफ़ कर सकते हैं। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि दोनों में से कौन सा तरीका सबसे बेस्ट लगा है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो चलिए पहला सोल्यूशन बता देते हैं। इसके लिए आपको लेना है एक कोई सा भी कटोरी। इसमें लेंगे हम एक बड़ा चम्मच भर करके बेकिंग पाउडर। अगर आपके पास बेकिंग पाउडर नहीं है तब आप यहाँ पे बेकिंग सोडा ले सकते हैं, जिसका यूज हम केक को फुलाने के लिए करते हैं। ये वही बेकिंग सोडा है। और इसमें हम डालेंगे दो चम्मच विनेगर। विनेगर तो सबके घरों में होता है, अगर विनेगर नहीं है आपके पास आप यहाँ पे लेमन के जूस का यूज कर सकते हैं। जो काम विनेगर करता है वही काम नींबू भी करता है। और आप देख सकते हैं तुरंत ही इसमें झाग उत्पन्न होने लगा है। और आप कोई भी दाग धब्बा कहीं पर भी हो आप इस सोल्यूशन से क्लीन कर सकते हैं। इसके बाद लेना है आपको कोई भी टूथब्रश और इससे चारों तरफ मिक्सी में आपको लगाना है। तो मैं आपको दो तरीका आपको यहाँ पे बताने वाली हूँ और इसमें हम बिल्कुल भी जो है पानी का यूज नहीं करेंगे। और मिक्सी को ऐसे भी पानी से साफ़ नहीं करना चाहिए क्योंकि मोटर जलने का डर रहता है तो नुकसान ही होता है। लेकिन आज जो मैं तरीका आपको बताने वाली हूँ इससे आपका मोटर बिल्कुल भी नहीं जलने वाला है। और देखिए मैंने चारों तरफ इसको लगा दिया है और आपको कुछ भी नहीं करना है, चारों तरफ लगा देना है अच्छे से ताकि जो गंदगी सूख गई है वो अच्छे से फूल जाए। और जो ज़्यादा सूखी हुई गंदगी होगी वो उसे फूलने में दो से तीन मिनट लग जाएगा, लेकिन ऐसे आपका एक से डेढ़ मिनट भी नहीं लगेगा फ्रेंड्स, ये अच्छे से क्लीन हो जाएगा। और देखिए मैंने इसे लगा दिया और आपको कुछ भी नहीं करना है, एक कपड़ा लेना है और इसे भिगा लेना है देखिए, और इससे आपको क्लीन करना है। तो जो फूल गई है गंदगी वो तो ईजिली निकल जाएगी, लेकिन जो अच्छे से नहीं फूली है तो वो फिर से हम उसमें ब्रश लगा देंगे तो वो आसानी से जो है निकल जाएगी। और यहाँ आपको स्क्रब करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि अगर आप स्क्रब करते हैं तो इसमें स्क्रैच आ जाएगा तो नई मिक्सी भी आपकी पुरानी दिखने लगेगी। और ये देखिए मैंने इसमें ब्रश बिल्कुल भी नहीं किया है, मैंने घसा भी नहीं है। और देख सकते हैं मिक्सी कितना जल्दी क्लीन हो चुका है, ये देखिए।
मैंने वीडियो को स्किप भी नहीं किया है और ये देखिए आप देख सकते हैं कितना क्लीन हो चुका है। अब आपको क्या करना है, नेल रिमूवर तो सबके पास होता है और कहीं भी दाग धब्बा या फिर गंदगी फंसी हो तो आप इससे बहुत ही ईजिली क्लीन कर सकते हैं। तो ये बहुत ही अच्छा टिप्स है फ्रेंड्स, आप इसे ज़रूर फॉलो करें। और देखिए इसमें बहुत ही ज़्यादा गंदगी फंसी हुई है तो इस तरह से आप इसे क्लीन कर सकते हैं। देखें आप बहुत ही ईजिली क्लीन हो जाता है।
देखिए फ्रेंड्स कितनी आसानी से गंदगी साफ़ हो रही है। तो इसी तरह से चारों तरफ हम साफ़ कर लेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स मैंने चारों तरफ इसे क्लीन कर लिया है। अभी साफ़ कपड़े से मैंने नहीं पोंछा है तो मैं बाद में इसे साफ़ कर लूँगी। और चलिए मैं आपको दूसरा सॉल्यूशन बता देती हूँ। इसके लिए आपको लेना है एक स्प्रे बॉटल। इसमें डालेंगे हम गर्म पानी। आप इसे ज़्यादा बना करके ही रखें फ्रेंड्स, ये बहुत ही काम में आता है। आप इसे बहुत सारी गंदगी को साफ़ कर सकते हैं। और इसके बाद लेना है आपको विनेगर। देखिए विनेगर तो सबके घर में होता है, अगर ये नहीं है तो आप यहाँ पे नींबू का रस ले सकते हैं दो बड़े चम्मच। और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ दो बड़े चम्मच विनेगर। और साथ ही हम इसमें डालेंगे डिश बार। आपके पास जो भी है डिश वॉश डिश बार जो भी है आप यहाँ पे ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आधा चम्मच ले रही हूँ। अब फ्रेंड्स अगर आपके पास स्प्रे बॉटल नहीं है तो आप यहाँ पे कॉटन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप इसे कोई भी कटोरी में बना करके कॉटन से आप इसे यूज कर सकते हैं। और देखिए मैंने इसमें भर लिया है और इसे ढक्कन लगा करके थोड़ा सा हम सेक करेंगे, ज़्यादा नहीं करेंगे, बस हल्का सा। और लीजिए आपका सॉल्यूशन बन करके तैयार हो गया है। अब आपको क्या करना है, जहाँ से भी डर है पानी जाने का उसमें आपको टेप लगाना है। देखिए इस तरह से आपको टेप लगाना है। यहाँ से पानी जाने का बहुत ही डर है तो जहाँ जहाँ से पानी जाएगा हम उसे सील कर देंगे। आप चाहे तो यहाँ से पोलोथीन भी बांध सकते हैं, कोई भी पोलोथीन। उसके बाद हम देखिए यहाँ पे स्प्रे करेंगे और आप देखेंगे कितना जल्दी ये वर्क करता है। टेप लगाने से क्या होगा, पानी अंदर जाएगा ही नहीं तो मोटर जलने का सवाल ही पैदा नहीं होता है। और देखिए मैंने इसमें सिर्फ स्प्रे किया है और देख सकते हैं कितना जल्दी गंदगी इससे बाहर निकलने लगा है। ये देखिए, देखिए कितनी गंदगी निकल रही है। और आपको लेना है यहाँ पे ब्रश। देखिए मैं हल्के हाथों से ही देखिए इसको घुमा रही हूँ क्योंकि जो भी गंदगी होगी वो फूल गई होगी। तो बस आपको बहुत ज़्यादा रगड़ने की भी ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। बस ये देखिए इस तरह से घुमा देना है और आपको स्प्रे करना है इसके ऊपर। जो भी गंदगी होगी वो आसानी से निकल जाएगी। देख सकते हैं कितनी गंदगी बाहर निकल रही है। तो देखिए हम ब्रश से इस तरह से घस देंगे तो ईजिली साफ़ हो जाएगा। जहाँ जहाँ भी आपको लग रहा है कि गंदगी फंसी हुई है। उसके बाद आपको नाइफ़ लेना है। नाइफ़ में आप कपड़ा फंसा करके देखिए इस तरह से हम साफ़ कर लेंगे और बहुत ही आसानी से साफ़ हो जाता है। ये देखिए इस तरह से कपड़ा फंसा करके करेंगे, जो भी गंदगी होगी वो आ, सभी साफ़ हो जाएगी। तो देखिए बहुत ही आसानी से साफ़ हो जाता है। उसके बाद आप कोई भी टूथपिक लेकर के उसके ऊपर कॉटन लगा करके इस तरह से देखिए, जहाँ जहाँ भी आपको लगता है कि ये क्लीन नहीं हुआ है वहाँ आप इसे क्लीन कर सकते हैं। देखिए बहुत ही ईजिली क्लीन हो जाता है।
ये देखिए, तो चारों तरफ इसी तरह से क्लीन कर लेते हैं। और ये देखिए, थोड़ी बहुत जो भी गंदगी फंसी हुई है सभी को हम साफ़ कर लेंगे। फ्रेंड्स, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको दोनों में से कौन सा तरीका सबसे बेस्ट लगा है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। इसी तरह का लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए बेल बटन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मैं कोई वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले आप देख पाएँ। और ये देखिए, और जहाँ जहाँ भी अभी आपको लग रहा है कि गंदगी फंसी हुई रह गई है तो हम ब्रश से क्लीन कर लेंगे। तो ये बहुत ही बेस्ट तरीका है फ्रेंड्स, आपको जो समझ में आता है दोनों में से आप वो तरीका आजमा सकते हैं। इसके बाद आप कोई भी कपड़ा भिगा करके इसको चारों तरफ आप क्लीन कर लें। और देख सकते हैं मिक्सी हमारा बिल्कुल नया हो चुका है, जितनी भी गंदगी थी वो सभी ख़त्म हो चुकी है। देखिए, ये देखिए चारों तरफ मैं आपको साफ़ करके दिखा रही हूँ। तो कपड़ा को हल्का गीला करके साफ़ करें और देख सकते हैं मिक्सी बिल्कुल नई हो चुकी है। अगर आप इस प्रोसेस से करते हैं तो मिक्सी आपका बहुत ही जल्दी साफ़ हो जाता है। मैंने यहाँ पे बहुत ही बेस्ट तरीका आपको बताया है। ऐसे तो मिक्सी साफ़ करने के बहुत ही तरीके हैं, लेकिन मैंने जो आ, आसान तरीका है वही मैंने बताया है, जिससे आपको मिक्सी साफ़ करने में कोई भी परेशानी नहीं होने वाली है। उसके बाद देखिए हम एक सूखा कपड़ा लेंगे, उससे हम मिक्सी को साफ़ कर देंगे। तो फ्रेंड्स, आपको वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर लें। मिक्सी अंदर तक बहुत ही अच्छे से क्लीन हो गया है। आप देख सकते हैं कितनी गंदी मिक्सी थी और कितना ईजिली तरीके से ये क्लीन हुआ है। अब जब भी आपकी मिक्सी गंदी होगी आप इस प्रोसेस से मिक्सी को साफ़ कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आगे आप कौन सा वीडियो देखना चाहते हैं कमेंट करके बता सकते हैं। ऊपर स्क्रीन पर आपको वीडियो दिखाई दे रहे होंगे, आपको जो पसंद आता है क्लिक करके देख सकते हैं। मेरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।